नमस्कार मित्रों आप सभी का स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो में आप देख रहे हैं मेरा चैनल भवानी स्टोरीज माइचलोजी स्टोरीज और मैं हूँ आपका दोस्त भवानी सिंग तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा बजरंग बान के फाइदे क् बजरंग बान का पाठ कैसे करना चाहिए बजरंग बान से क्या क्रिपा प्राप्त होती है और बजरंग बान के पाठ करते समय क्या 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 गलतिया नहीं करनी चाहिए मित्रों आज के इस कल्यूग में सबसे चल्चित भगवान अगर कोई है तो वह बजरंग बली है क्योंकि वह सिरन जीवी है और साथ सिरन जीवियों की गिंती में आते हैं इस कारण भगवान हनुमान की कृपा हर कोई मनुश्य प्राप्त करना साता है और इस कारण भगवान हनुमान की कृपा प्राप्त करने के लिए वह अपने जीवन में दियम और सैयम अवश्य प्राप्त करने की कोशिश करता है और अपने जीवन में दियम और सईयम का पालन करने की कोशिश करता है किन्तु मनुष्य से यह सब नहीं हो पाता जिस कारण बजरंग बली उस पर रिपा नहीं बसाते हैं तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं मित्रों बजरंग बान का पाठ सब्ता में दो दिन अवश्य करना साहिए पहला तो मंगलवार के दिन और दूसरा शनिवार के दिन तब ही आपको अलुमान जी की क्रिपा प्राप्त होगी मित्रों बजरंग बली के बजरंग बान का पाठ करते समय आपको अपने मन को स्वच रखना होगा अर्थार्थ आपको अगरम मचार्य का पालन करना होगा और आपको कोई भी बुरी आदत नहीं रखनी होगी अर्थार्थ आपको नशा, मदीरा, आधी का सेवन नहीं करना है और ना ही अपने मन में कोई कूविचार लाना है मित्रों जो मनुष्य निरंतर 41 दिन तक भगवान बजरंग बली के बजरंग बान का पाठ करता है उसे अवश्य भगवान हनुमान की कृपा प्राप्त होती है और उसका यह पाठ सिद्ध होता है मित्रों भगवान हनुमान की कृपा प्राप्त करने के लिए आपको बजरंग बान का पाठ रातरी 11 बजे से 1 बजे के बीच में करना होगा क्योंकि इस समय माना जाता है कि भगवान हनुमान की विशेश कृपा प्राप्त होती है आप सभी को एक लकडी के तक्ते पर वीला वस्तर बिचा कर फिर भगवान हनुमान की मुर्ति को पूर्व दिशा में रखना होगा उसके पस्चात बजरंग बान का पाठ करना होगा पूरी निश्ठा के साथ इस से भगवान हनुमान की विशेश कृपा प्राप्त होगी मित्रों बजरंग बान का पाठ तभी करना चाहिए जब सभी परिस्थितियां आपके विरुड हो जाए और आपके समक्ष कोई मार्ग ना बचे तब भगवान का गाम लेकर भगवान बजरंग बली का बजरंग बान पाठ करना चाहिए जिस से उनकी विशेश कृपा आप पर होगी और आपके सभी परिस्थितियां फिर से ठीक होने लग जाएंगी मित्रों शास्त्रों के अनुसार बजरंग बान का पाठ हर कोई हर कहीं नहीं कर सकता इसका पाठ तब ही करना चाहिए जब आप किसी गोज़ संकटवे हो अगर इसमें कोई त्रूटी होती है या इसके जाप करते वक्ताप से कोई गल्ती होती है तो भगवान हनुमान उस ग बजरंग बली का बजरंग बान का पाट तब ही करें जब आप किसी गोर परिस्तिती में हो मित्रों बजरंग बान अत्यधिक शक्तिशाली है क्योंकि इसका अर्थ ही है बजरंग कातीर अतार्थ अनुमानजी कातीर मित्रों इस बजरंग बान में मुझूद मंत्र के बीज आपके लिए बहुत ही फलदाई होते हैं किन्तु यदि किसी व्यक्ति में उस बान को संभालने की शम्ता नहीं है तो इसके परिणाव बहुत ही अवानसनिय होंगे और भगवान हनुमान इसका कठोर दंड देंगे फिर बजरंग बली की मुर्टि को दो कर उनको नारंगि वस्तर पहना कर और खुद नारंगि वस्तर पहन कर गी का दिया जला कर उनके समक्ष आती उतारनी होगी और फिर बजरंग बान का पार्ट शुरू करना होगा और इस पार्ट को एक सांस तक जपना होगा और फिर इसके बाद पूरा करना होगा इसे एक सांस में यदि आपके पास से कोई भी तुरूटी होती है तो बजरंग बली उस तुरूटी को शमा नहीं करेंगे मित्रों कहा जाता है कि यदि आप पीपल के नीचे बैठ कर गी का दिया जला कर 108 बार तक बजरंग बान का पाठ करेंगे बिना कोई गलती किये तो आपकी कंगाली और थार्थ आपकी परिस्तितियां ठीक हो जाएंगी और आपको धन का लाब होगा इस कारण कहा गया है कि बजरंग बान का पाठ 108 बार अवश्य करना चाहिए मित्रों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस और कमेंट सेशन में एक छोटा सा कमेंट करके मुझे बताईएगा ताकि मैं आपके लिए और ऐसी वीडियो लाता रहूँ और आपको मनुरंजित करता रहूँ धन्यवाद, शुक्रिया, टाटा, बाई बाई